चुनावी दौड़ धूप, सरकार के गठन, शपथ ग्रहण, विधानसभा विधानमंडल की कार्रवाई का शुरू होना, इस पर से पर्व त्यौहार और इस बीच में आपका भोरे भोर पिछड़ रहा था। लेकिन खैर, मैं हूं ना, भोज भोजपुरी की एक अलग फहरिस्त आपके सामने आ रही थी, वो भी बंद हो गई थी, भोरे भोर आपका बंद हो गया था। लेकिन खैर, ज़रूरी चीज़ें आप तक पहुंच रही थी और आपके साथ मेरा संबंध लगातार वैसे ही कायम था। आज से भोरे भोर की पहली खेप आपके सामने लेकर के आया हूं और भोरे भोर में एक ऐसी खबर जो निश्चित रूप से आपको इंतज़ार था कि आखिर Bihar की राजनीति में सुशील Modi का क्या होगा, तो आप मान के चलिए कि सुशील Modi एक बड़े सरप्राइज के लिए तैयार है। और इतना ही नहीं, उन्होंने अपने पुराने लय और रौ दोनों को अपना लिया है। होता है कभी-कभी जब आपको आपके उच्च श्रेणी के पद से आपको नीचे रखा जाता है तो आपकी चिंताएं बढ़ती हैं, आपको इंट्रोस्पेक्ट करने के का समय मिलता है, आप सोचते हैं, समझते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। जब कोई रास्ता आपको नहीं मिलता, जब नहीं समझ पाते हैं कि आपको क्यों ऐसा आपके साथ हुआ, तो आप अपने अलग शोध में लग जाते हैं, सोच में लग जाते हैं और आगे की रणनीति, खास करके राजनीतिक लोगों के लिए कभी कोई अंत और एंड लाइन नहीं होता, फिनिशिंग लाइन कभी नहीं होता है। जहां से शुरू करते हैं फिर वहीं से फिनिशिंग लाइन तक पहुंचते हैं और फिर फिनिशिंग लाइन से फिर एक नए फिनिशिंग लाइन की तरफ पहुंचना शुरू करते हैं। बिल्कुल Bihar की राजनीति में उसी तरह का चल रहा है। आपको पता है कि सुशील Modi राजनीतिक रूप से ऐसे सक्रिय व्यक्ति हैं, अब तो व्यक्तित्व के रूप में आ गए हैं कि वो चुप बैठने वालों में से नहीं है। बहुत सारी बातें आपको सुनने को मिली होगी मीडिया में, बहुत सारी बातें आपको राजनीतिक घरानों से सुनने को मिली, राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि आखिर सुशील Modi का क्या होगा, सुशील Modi को अपने नज़दीक रखने के लिए किस तरह से नीतीश कुमार ने उन्हें आचार के को लेकर के आचार का हेड बना दिया, वो उस नियम कानून के तहत उन्हें जोड़ लिया, अपने नज़दीक रखने का एक प्रयास कर लिया। लेकिन बात यहाँ नहीं है, ये तो एक प्रारंभिक बात थी, एक वो सम्मान था जो नीतीश कुमार तेज देना चाह रहे थे कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव के सामने खड़ा करके सुशील Modi को। हालांकि सुशील Modi लगातार तेजस्वी यादव के सामने खड़े हैं, क्योंकि सबसे पहले अगर सुशील Modi को किसी ने उस पद से हटाया था जो सुशील Modi का एक तरह से समझिए रजिस्टर्ड पद था, तो वो थे तेजस्वी यादव। हालांकि इसमें नीतीश कुमार की भी भूमिका रही थी, लेकिन नीतीश कुमार पुनः, चूंकि उनके बहुत करीबी मित्र हैं इसलिए उनको दोष तो दे नहीं सकते हैं, लेकिन तेजस्वी यादव उनके टारगेट पर हमेशा रहे। पर अगर मैं आपको ये कहूं कि तेजस्वी यादव के प्रति वो थोड़ा सॉफ्ट हो गए हैं, थोड़ा समझाने की मुद्रा में आ गए हैं और थोड़ा सा उन्हें ऐसा लगने लगा है कि तेजस्वी यादव बहुत कुछ सोच सकते हैं, कर सकते हैं। तेजस्वी यादव के पास वो टर्निंग पॉइंट है, वो आंकड़ा है जिससे बहुत कुछ बदल सकता है कभी भी। तो निश्चित रूप से आपको ये बात समझनी भी चाहिए। सुशील Modi को आप नज़रअंदाज करके Bihar की राजनीति का अगर कोई अध्याय लिखते हैं तो आपको आने वाले समय में उस अध्याय में कुछ और पन्ने जोड़ने पड़ सकते हैं, क्योंकि सुशील Modi कब इस अध्याय को बदल दें। 2015 में जब नीतीश कुमार जैसा मजबूत व्यक्तित्व का व्यक्ति और अपनी बातों पे अडिग रहने वाला, अपने अनुसार, अपनी आइडियोलॉजी के अनुसार राजनीति करने वाला व्यक्ति, अपनी शर्तों पर राजनीति करने वाला व्यक्ति जब खुद अपनी शर्तों को तोड़ दे, अपनी सोच को, अपनी ही बात को ख़त्म कर दे, तो निश्चित रूप से Bihar के राजनीति का एक नया एरा शुरू हो गया है, ये आपको मानना पड़ेगा। समझौता जब नीतीश कुमार जैसे राजनीतिक व्यक्तित्व करने लगे तो समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं अब एक नए दौर की राजनीति शुरू होने जा रही है। और इस दौर का आगाज़ कहीं ना कहीं आपको इस बार के विधानसभा में देखने को मिला होगा, क्योंकि अधिक संख्या में नए लोग जीत करके आए हैं। और ये नए लोग जीत करके इसलिए आए हैं कि आपको हमने शुरू में कहा था कि एंटी इनकम्बेंसी सिर्फ नीतीश कुमार पर लागू नहीं होती है, उन विधायकों पे भी लागू होती है जो पिछले कई चुनाव से, कई वर्षों से, कई चुनावों से लगातार जनता के सवालों को उत्तर नहीं दे पा रहे हैं, जनता के भावनाओं पर, भाव पर और उनके मंसूबे पर खरा नहीं उतर रहे हैं। ऐसे लोगों को दरकिनार किया गया है, कुछ कई नए लोगों को मौका दिया गया है। इन सब में चुनाव को लेकर के बहुत सारी बातें चल रही हैं और सुशील Modi को लेकर के जो बातें चल रही हैं उसमें कहा यह जा रहा है कि केंद्र में एक बड़ा पद मिलेगा और ये तैयारी क्यों हो रही है इस पर एक अलग से एपिसोड करेंगे कि सुशील Modi को अगर केंद्र में बुलाया जा रहा है तो उसकी पूरी कहानी और पटकथा क्या है। आज ही आपको किसी न किसी एपिसोड में मैं आपको इसकी पूरी जो हमारे पास थोड़ी सी जानकारी का रह गई है वो हम इकट्ठा कर रहे हैं, आपको सुनाएंगे। लेकिन अभी जो हम सुनाने के लिए आपके पास आए हैं भोरे भोर में वो ये है कि सुशील Modi ने समझाने वाली मुद्रा में तेजस्वी यादव को स्पष्ट तौर पे कहा है कि आप जो कर रहे हैं उस पर थोड़ा विराम डालिए, लगाम लगाइए अपने इस राजनीतिक घोड़े को, क्योंकि जो आप बातें कह रहे हैं और जिस तरह से आप चुनाव आयोग पर प्रश्न खड़े कर रहे हैं इससे संवैधानिक संस्थाओं पर संकट आ सकते हैं। बार बार लगातार कहीं ना कहीं अगर इस तरह की बातें होती हैं तो संवैधानिक संस्थाओं पर, चूंकि आप भी उसके एक हिस्सा हैं और इस हिस्से में कहीं ना कहीं एक वो वैक्यूम आ जाएगा जिस वैक्यूम को जोड़ने के लिए फिर से उतनी मेहनत करनी पड़ेगी, लोगों में से भरोसा उठ जाएगा। इसलिए इस भरोसा को कायम रखना बहुत ज़रूरी है। आपको बता दें कि उन्होंने साफ तौर पे उस मुद्दे को उठाया है जो मुद्दा बहुत ज़्यादा गर्मा गया है और नीतीश कुमार की जड़ें हिलने लगी हैं। आपको हमने बताया था कि गेम चेंजर हो सकता है सुशील Modi का ये जो वर्जन है, ये बात जो है वो गेम चेंजर हो सकता है। कहीं ना कहीं आपको पता है कि विपक्ष लगातार चुनाव आयोग के और मतगणना के जो सिस्टम रहे हैं, मतगणना में जो घालमेल की बात कर रहा है उस पर अडिग है। हालांकि चुनाव आयोग ने इस पर साफ स्पष्ट कर दिया है कि किसी तरह का कोई अनैतिक काम नहीं हुआ है, वो पूरी तरह से संतुष्ट है। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि विपक्ष ऐसे 20-22 सीटें हैं जिसको लेकर के जाने वाला है न्यायालय और उसकी प्रक्रिया भी लगभग शुरू हो चुकी है। इन सब बातों को लेकर के कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के सरकार की चिंताएं बढ़ी हैं। अगर न्यायालय का कोई आदेश आ जाता है और फिर से रिकाउंटिंग होती है और परिणाम अगर बदल जाते हैं तो जो मार्जिनल मार्जिनल बहुमत से सरकार चल रही है उस सरकार पर संकट आ सकते हैं। हालांकि कहा तो बहुत कुछ जा रहा है कि सर ऐसा होने नहीं दिया जाएगा, सरकार उनके हाथ में है, वो बहुत कुछ कर लेंगे, कई संस्थाएं सरकारी उनके कब्जे में है, तोता वगैरह की बात तो बहुत पहले से चल रही है। लेकिन सुशील Modi ने साफ तौर पे तेजस्वी यादव को समझाने वाली मुद्रा में कहा है कि थोड़ा बर्दाश्त कीजिए, और थोड़ा बर्दाश्त कीजिए का मतलब आप समझ रहे हैं ना, वही टर्निंग पॉइंट है। थोड़ा सा रुकने की बात कहना ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है और इस टर्निंग पॉइंट पर उन्होंने कई सबूत दिए हैं। उन्होंने कहा है कि सिर्फ आप ही के खाते में ऐसा नहीं हुआ है, भारतीय जनता पार्टी के भी, एनडीए के भी कई ऐसे उम्मीदवार हैं जो 2000 से कम मार्जिन से हारे हैं। तो क्या हमें भी उस तरह का करना चाहिए? अगर ये बातें बहुमत में नहीं होती सरकार एनडीए की, अगर बहुमत एनडीए को नहीं आया होता तो क्या सुशील Modi यही बात कहते? ऐसा नहीं लगता है कि वो ये बातें कहते। पर सुशील Modi ने तेजस्वी यादव को कहा है कि थोड़ा ठंड रखिए, बर्दाश्त कीजिए, चीज़ें आपके सामने हैं। आप देखिए, उन्होंने कई सीटों का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि मटिहानी में मात्र 333 सीट से हम हारे, तो क्या यहाँ भी गड़बड़ हुआ है? जनता ने जो वोट किया है उसके आधार पर गिनती हुई है और गिनती एकदम बिल्कुल फेयर हुई है, ये बताना चाह रहे हैं सुशील Modi. वहीं उन्होंने डेहरी की बात भी की है कि जहां चार सौ चौंसठ सीटों से जीत हार का फैसला हुआ था, कुढ़नी की बात कर रहे हैं जहां 712 सीटों से हुआ था, बखरी की बात कर रहे हैं जहां 770 सीटों से हुआ था, और कई ऐसी सीटें हैं जिस पर लगातार वो चर्चा कर रहे हैं। इन सब बातों को लेकर के कहीं ना कहीं एक बात तो तय नजर आ रही है कि किस तरह से सुशील Modi अब, चूंकि तेजस्वी यादव के पास भी वो सीट नहीं है और सुशील Modi के पास भी वो सीट नहीं है, एक सुशील Modi को हटाने के लिए दो लोगों को बैठाया गया है और ये दोनों लोग निश्चित रूप से इस सीट से बेरोजगार हो गए हैं। अब आप जानते हैं ना कि दुखिया का दुखिया दोस्त होता है और दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। बहुत ज़्यादा नहीं कहूँगा, सिर्फ इतना ही कहूँगा कि सुशील Modi का ये कहना कि तेजस्वी जी थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, सब चीज़ें साफ रहे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आप समझ रहे होंगे कि चीज़ें कहाँ जा रही हैं। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार की चुप्पी और सुशील Modi का अब उस तरह से हमला नहीं करना बहुत कुछ कह रहा है। सुशील Modi चुप बैठने वाले नहीं हैं और उनकी जिस टसन में वो बंगला खाली करके निकले थे वो बहुत कुछ कह रहा था और आगे भी बहुत कुछ बाकी है Bihar की राजनीति में। हम आपको ज़रूर जोड़ेंगे उन सब तथ्यों से, उन सब चीज़ों से, कड़ियों से आपको जोड़ेंगे। तब तक आपको यह विश्लेषण कैसा लगा? क्या तेजस्वी यादव और सुशील Modi एक ही रास्ते पर चल रहे हैं या फिर रेल की पटरी के तरह दो हिस्से हैं जिस पर रेल तो चलेगी पर पटरियां आपस में नहीं मिलेंगी? देखना होगा, बहुत सारी बातें हैं और Bihar की राजनीति में कब क्या होगा, रातों रात कब अंतरात्मा जग जाए कोई नहीं जानता है। जुड़े रहें Bharat Live के साथ, सब्सक्राइब जरूर करिएगा अपने मित्र, दोस्त और साथी। अगर आप सफ़र कर रहे हैं, बहुत सारे लोग फिर से पलायन करने की स्थिति में हैं, छठ बीत गया है और छठ के बाद ट्रेनें भर भर कर जा रही है और निश्चित रूप से Bihar में रोजगार देने में असफल ये सरकार जो पिछले पंद्रह सालों से है, लाखों लाख की संख्या में लोग फिर से निकल रहे हैं अपने दो वक्त की रोटी के जुगाड़ में। ऐसी स्थिति में ट्रेन के बगल वाली सीट पे अगर कोई बैठा होगा तो उसे Bharat Live जरूर बताइएगा, Bharat Live दिखाइएगा और सब्सक्राइब करा करके घंटी दबवा दीजिएगा कि अपनी मिट्टी की खुशबू अगर कहीं मिलेगी तो इसी ठेहा पर मिलेगी जिसका नाम है Bharat Live. और Bharat Live का साथ हमेशा आपके साथ है। आप जब भी हमें कहेंगे, आदेश देंगे, हम आपके साथ खड़े नजर आएंगे। नमस्कार। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।